नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अगर आप अपने ms word में कोई काम है जिसे दोस्तों आप डेली रिपीट करते हो, चाहे दोस्तों कोई आप एप्लीकेशन टाइप करते हो, चाहे दोस्तों आप कोई रिज्यूम बनाते हो, अगर आप उस काम को डेली से 10 से 20 बार करते हो, बार बार रिपीट करना होता है, तो उसके लिए दोस्तों अगर आप macro का यूज करेंगे तो जिस काम को करने में आपको 10 मिनट लगते थे उस काम को करने में आपको सिर्फ 2 मिनट लगेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों जो आपका टाइम है काफ़ी सेव होने वाला है। तो चलिए दोस्तों हम किस तरह से करेंगे। मान लीजिए दोस्तों मैंने यहाँ पर ms word open कर लिया है। अगर दोस्तों आपसे कोई कस्टमर आता है और आपसे बोलता है रिज्यूम टाइप करने के लिए, तो सबसे पहले तो आप अपना ms word open करेंगे। उसके बाद जाएंगे दोस्तों होम टैब में और यहाँ से देखिए जो भी आपकी फ़ॉन्ट है उस फ़ॉन्ट को सही करेंगे, यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से उसका जो साइज़ है दोस्तों वो भी आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। और देखिए उसके बाद दोस्तों आप जाएंगे पेज लेआउट टैब में, यहाँ से आप उसका जो ओरिएंटेशन है वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से जो मार्जिन है वो सेलेक्ट करेंगे, नॉर्मल या फिर नैरो। उसके बाद देखिए दोस्तों आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा पेज बॉर्डर में और यहाँ से आप बॉक्स पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से जो भी आपको पेज बॉर्डर चाहिए वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अगर कलर चाहिए तो कलर सेलेक्ट करेंगे, अगर नहीं चाहिए तो ऑटोमेटिक पर रहने देंगे। उसके बाद यहाँ से विद में जाएंगे और फिर यहाँ से कोई विद सेलेक्ट करेंगे, ओके करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपका एक मिनट तो वैसे ही यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। अब यहाँ पर आप जो रिज्यूम है वो टाइप करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसे आप macro की सहायता से macro रिकॉर्ड करेंगे। उसके बाद जो कोई अगर आपसे कस्टमर आएगा और आपसे बोलेगा रिज्यूम बनाने के लिए या फिर जो भी डेटा आप रोज़ डेली में टाइप करते हो, रिपीट करते हो, उसे प्रेस करने के लिए, उसे दोस्तों टाइप करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से जो भी एक शॉर्टकट की है वो प्रेस करनी है और आप उसका जो डेटा है आराम से तैयार कर दोगे। तो किस तरह से करेंगे दोस्तों, मैं यहाँ पर देखिए इसे बंद कर देता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर कंट्रोल एन प्रेस करता हूँ, एक न्यू पेज आ जाएगा। अब दोस्तों मान लीजिए जो कस्टमर आता है वो मुझसे बोलता है या फिर आपसे बोलता है कि मुझे रिज्यूम बनवाना है, तो आपको अपने कीबोर्ड से एक शॉर्टकट की प्रेस करनी है। तो मैं यहाँ पर दोस्तों वो शॉर्टकट की प्रेस कर देता हूँ। जैसे मैंने देखिए शॉर्टकट की प्रेस की है, यहाँ पर जो रिज्यूम है बनकर तैयार हो चुका है। आपको दोस्तों भरोसा नहीं होगा, लेकिन दोस्तों आप रिज्यूम को एक शॉर्टकट की से प्रेस करके बना सकते हो। चाहे मान लीजिए दोस्तों आप कोई भी डेटा हो जो आप रिपीट करते हो, बार बार टाइप करते हो, उसे आप आसानी से शॉर्टकट की की मदद से टाइप कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर आपको नाम चेंज करना है और यहाँ पर जो भी आपका जो एड्रेस है वो चेंज करना है। उसके बाद यहाँ पर जो आपका टेंथ और ट्वेल्थ है किस सन में किया है वो चेंज करना है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों जो यहाँ पर फादर्स नेम है, इधर का साइड जो भी डेटा है वो चेंज करना है। उसके बाद यहाँ पर जो साइन है वो चेंज करने हैं और जो आपका रिज्यूम है वो तैयार है। अब दोस्तों आप कहोगे अगर ये रिज्यूम यहाँ से देखिए मैं यहाँ से ms word को क्लोज कर देता हूँ, बिल्कुल अगर इस तरह से कोई क्लोज कर देंगे, उसके बाद अगर फिर से आप ms word open करेंगे, देखिए मैं इस तरह से ओपन करता हूँ, उसके बाद फिर से मैं शॉर्टकट की प्रेस करूँगा।
तो फिर भी ये रिज्यूम इसी तरह से टाइप हो जाएगा। किस तरह से दोस्तों ये सारा काम करना है, चलिए प्रोसेस सिंपल है, बिल्कुल आपको आसानी से सीख लेना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कंट्रोल एन प्रेस करता हूँ। कंट्रोल एन प्रेस करने के बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों जो नया पेज है वो ओपन हो जाएगा। तो जब दोस्तों आपका न्यू पेज ओपन हो जाएगा तो आपको जाना है व्यू टैब में। व्यू टैब में आपको एक ऑप्शन मिलेगा राइट साइड में macro का। अगर आप यहाँ पर macro का ऑप्शन मिलता है तो ठीक है, या फिर दोस्तों आप अपने ms word में जो डेवलपर टैब है इसे ओपन कर सकते हैं, इससे आपको और भी आसानी होगी। उसके लिए आपको जाना है ऑफिस बटन पर। यहाँ पर दोस्तों आप वर्ड ऑप्शन में क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पॉपुलर कमांड पर क्लिक रहने देंगे और यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा show developer tab in the ribbon, इस पर आपको चेक करना है और यहाँ से ओके कर देना है। तो जो डेवलपर टैब है आपके रिबन में आ जाएगी। उसके बाद डेवलपर टैब पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिकॉर्ड macro. तो जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक छोटा सा पॉपअप आएगा। तो यहाँ से हम कीबोर्ड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए प्रेस न्यू शॉर्टकट की, यहाँ पर आप कोई भी शॉर्टकट की जो बनाना चाहते हैं, जैसे मैं कंट्रोल एफ फाइव बना लेता हूँ तो मैं कंट्रोल दबाऊंगा, उसके साथ मैं फाइव प्रेस करूँगा। तो देखिए कंट्रोल के साथ नम फाइव यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है। अब आपको असाइन पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ से क्लोज कर देना है। अब देखिए दोस्तों जो आपका कर्जर है इस पर एक कैसेट का आइकन आ जाएगा। अब जो आपका माइक्रो है यहाँ पर रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगा। जहाँ कहीं भी दोस्तों आप क्लिक करेंगे, जो स्टेप आप फॉलो करेंगे वो यहाँ पर रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगा। तो अब दोस्तों जो भी हम डेटा है यहाँ पर टाइप करेंगे, तो मैं यहाँ जाता हूँ दोस्तों होम टैब में और यहाँ से एक अच्छा सा जो फॉन्ट है वो सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ इस तरह से कैलवरी। आप चाहो तो टाइम्स न्यू रोमन सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद इसका जो साइज़ है दोस्तों आपको वो सेलेक्ट करना है, तो मैं यहाँ पर इसका जो साइज़ है वो 14 कर लेता हूँ। उसके बाद अलाइनमेंट में आपको क्या करना है वो सेट कर लेना है। फिलहाल मैं यही रहने देता हूँ, मेरा यहाँ पर जो जस्टिफाई है। उसके बाद आपको जाना है दोस्तों पेज लेआउट टैब में और यहाँ से साइज में क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों ए फोर साइज सेलेक्ट कर लेना है। ओरिएंटेशन में जाएंगे, यहाँ से आपको पोर्ट्रेट सेलेक्ट करना है। अगर पहले से पोर्ट्रेट है तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद दोस्तों आपको मार्जिन में जाना है और यहाँ से नैरो कर देना है, यहाँ पे नॉर्मल पर ही सिलेक्ट रहने देना है। अब दोस्तों आप यहाँ अपने हिसाब से मार्जिन रख सकते हैं, आपका कैसा डेटा है। अगर डेटा ज़्यादा बड़ा है तो आप मार्जिन को नैरो रख सकते हैं, अगर डेटा छोटा है तो नॉर्मल पर ही क्लिक रहने देंगे। उसके बाद दोस्तों पेज लेआउट में क्लिक रहने देंगे और यहाँ पर जाएंगे पेज बॉर्डर में। उसके बाद बॉक्स पर क्लिक करेंगे। बॉक्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ से जो बॉर्डर का स्टाइल है वो चूज करेंगे, तो मैं ये वाला स्टाइल चूज कर लेता हूँ। यहाँ से दोस्तों अगर आप कलर देना चाहते हैं बॉर्डर को तो वो दे सकते हैं, अन्यथा यहाँ से जो विड्थ है इसमें आपको थ्री पी टी या ढाई पी टी जो कुछ भी सेलेक्ट करना है वो कर लेना है और यहाँ से ओके कर देना है। तो देखिए आपके जो पेज है इस पर एक बॉर्डर भी अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद आपको कंट्रोल ई प्रेस करना है और यहाँ पर टाइप करना है रिज्यूम।
अब देखिए मैंने रिज्यूम टाइप कर लिया है, मैं इसको सेलेक्ट करूँगा। सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल बी से इसको बोल्ड कर दूंगा और कंट्रोल you से इसके ऊपर अंडरलाइन कर दूंगा। उसके बाद मैं जाऊंगा होम टैब में, यहाँ से इसका जो साइज है दोस्तों थोड़ा इंक्रीज कर दूंगा। इस तरह से इसका जो साइज है वो इंक्रीज हो जाएगा। उसके बाद मैं यहाँ पर एंटर प्रेस करूँगा और यहाँ पर कंट्रोल एल प्रेस करूँगा तो मेरा कर्सर लेफ्ट में आ जाएगा। अब दोस्तों रिज्यूम आपको पूरा यहाँ पर टाइप कर लेना है। रिज्यूम किस तरह से टाइप किया जाता है या Bio-data किस तरह से टाइप किया जाता है, ऑलरेडी दोस्तों मैंने वीडियो बना दिया है। लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख लीजिए। मैं यहाँ पर जल्दी से जो सारा प्रोसेस है उसे कंप्लीट कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों जो मेरा रिज्यूम है यहाँ पर बनकर तैयार हो चुका है। अब जैसे आपका जो रिज्यूम है वो बन जाएगा उसके बाद आपको यहाँ से इसे सेव करना है। अब सेव किस तरह से करेंगे दोस्तों, यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो जो आपकी macro है इसे आपको स्टॉप करना है, तो आपको फिर से डेवलपर टैब में जाना है। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर जो स्टॉप रिकॉर्डिंग है इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो आपकी macro है वो यहाँ से स्टॉप हो जाएगी। अब देखिए दोस्तों इसे सेव किस तरह से करेंगे, चाहे तो आप सेव कर सकते हैं, फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो यहाँ पर सेव एज करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो भी आप नाम देना चाहते हैं वो नाम दे देंगे। तो मैं यहाँ पर नाम देता हूँ Bio-data, यहाँ पर रिज्यूम दे देता हूँ। चलो इस तरह से मैं दे देता हूँ री इन, क्योंकि मेरे पहले से रिज्यूम कई बार टाइप है तो मैं इसे यूनिक नाम रखता हूँ। उसके बाद यहाँ से करेंगे सेव। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर वर्ड डॉक्यूमेंट ही आपको सेलेक्ट रहने देना है, आपको macro वाला सेलेक्ट नहीं करना है, बिकॉज किसी भी डेटा पर आप इसे टाइप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से सेव करेंगे, जो लोकेशन चूज करना चाहते हैं यहाँ से लोकेशन चूज कर सकते हैं और उसके बाद सेव करेंगे। अब सेव करने के बाद अगर आप इसे क्लोज कर देंगे तो ये अच्छे से वर्क नहीं करेगा। उसके लिए आपको यहाँ पर एक सेटिंग करनी है, तो यहाँ पर आपको macro सिक्योरिटी में जाना है। इसमें जाने के बाद दोस्तों macro सेटिंग में जाएंगे और यहाँ से इनेबल ऑल macro इस पर क्लिक करेंगे। ये यहाँ पर दोस्तों डिसेबल पर चेक रहता है तो आपको इनेबल पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जाएंगे मैसेज बार में, इसे भी आपको शो कर देना है। उसके बाद जाएंगे दोस्तों एक्टिव एक्स सेटिंग में और यहाँ पर भी इसे इनेबल कर देंगे। तो इन तीनों कामों को आपको इनेबल कर देना है। उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद जो आपका डेटा है इसे आप कहीं पर भी टाइप कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ से इसे क्लोज कर देता हूँ। क्लोज करने के बाद आप दोबारा से एम एस वर्ड ओपन कीजिए। मैं यहाँ से दोबारा एम एस वर्ड ओपन करता हूँ। उसके बाद मैं कंट्रोल के साथ फाइव प्रेस करूँगा तो ऑटोमेटिक जो हमारा रिज्यूम है वो देखिए दोस्तों बनकर तैयार हो चुका है। आप आसानी से इस तरह से कोई भी काम macro की सहायता से कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों जो भी रिज्यूम है, जो Bio-data है, जो काम आप रिपीट करते हैं डेली दस से बीस बार रिपीट करते हैं, उस काम को आप बिल्कुल आसान तरीके से कर सकते हैं। macro दोस्तों बहुत पावरफुल टूल है। अगर दोस्तों आप इसका यूज करेंगे तो आसानी से कोई भी डेटा है जो आप एक घंटे में काम करते हैं, इससे इससे हो सकता है दोस्तों वो आपका पाँच से दस मिनट में हो जाए। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस तरह का दोस्तों जो वैल्यूएबल कंटेंट है आपको इस चैनल पर मिलता रहता है। अगर आपको रिज्यूम या फिर Bio-data बनाना नहीं आता तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से देख लीजिए किस तरह से बनाया जाता है। मैंने दोस्तों एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो आपके साथ शेयर की। वीडियो कैसा लगा हमें दोस्तों कमेंट करके जरूर बताएं। हम मिलेंगे दोस्तों आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।